Team India के तेज गेंदबाज को लेकर भारत के पूर्व गेंदबाजी कोच ने बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने इस गेंदबाज को काफी खतरनाक बताया है। ये गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी नहीं बल्कि Mohd Siraj हैं। Team India के पूर्व गेंदबाजी कोच भरत अरुण ने एक इंटरव्यू के दौरान Team India के लिए आने वाले समय को लेकर अपनी राय रखी है। दरअसल Mohd Siraj और मोहम्मद शमी इस टाइम भारत के दो बेहतरीन गेंदबाजों में से एक हैं। ये दोनों गेंदबाज ज्यादातर तीनों फॉर्मेट्स में भारत के लिए गेंदबाजी करते हैं। हालांकि ये दोनों गेंदबाज ज्यादा समय के लिए Team India के लिए नहीं खेल सकेंगे। सिराज को अभी भी 30 साल की उम्र में बहुत कुछ खेलना है, जबकि शमी 33 साल के हैं। ऐसे में Team India को जल्द से जल्द दोनों के रिप्लेसमेंट के बारे में सोचना होगा। इसी मुद्दे को लेकर भरत अरुण ने इसका हल निकाला है कि हम उनके विकल्प कैसे ढूंढ सकते हैं। एक इंटरव्यू में बात करते हुए भरत अरुण ने कहा कि आईपीएल में ऐसे कई गेंदबाज हैं जो 140 टू 150 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बॉलिंग करते हैं और उन्हें पहचानना, निखारना और सही अनुभव देना जरूरी है। उन्होंने ये भी कहा कि लाल गेंद का cricket ऐसा है जिसकी इन गेंदबाजों को आदत डालनी होगी और हमें उन्हें ओवर देके तैयार करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि फर्स्ट क्लास में गेंदबाजी का मतलब है कि गेंदबाजों को एक ऐसी पिच पर गेंदबाजी करनी होती है जहां उन्हें कुछ खास मदद नहीं मिलती है। इसका मतलब है कि गेंदबाजों को चालाकी दिखानी होगी और भारतीय परिस्थितियों के कारण गेंद को रिवर्स करना सीखना होगा। इससे सिराज और शमी को काफी मदद मिलेगी। इसलिए ऐसी परिस्थितियों में जब गेंद रिवर्स हो रही हो तो सिराज शायद दुनिया के सबसे खतरनाक क्रिकेटर्स में से एक हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल ABP Sports Live को सब्सक्राइब करना ना भूलें।